एक टीचर बनने के लिए जब तक यह बातें नहीं आ जाती हैं कि आप उसे समझा लीजिए, अगर ऐसी परिस्थितियाँ नहीं बन रही तो आप बहुत पीछे हैं। इसलिए आपको बहुत सोचना होगा, समझना होगा, एक समझ विकसित करनी होगी। तो यहाँ पर भारत का प्रथम ऐतिहासिक ग्रंथ बहुत है, परमाल रासो है, विजय रासो है, आल्हाखंड है, या तो बहुत पहले के भी है। लेकिन याद रखिएगा, कल्हड़ राज दरबारी नहीं था, इसके पिता राज दरबारी थे चंपक। एक कश्मीर में भी शासक हुआ था जिसका नाम था हर्ष। और कश्मीर के इतिहास में हम लोग कश्मीर का अकबर कहा जाता है जैनुलाब्दीन, इसलिए कश्मीर इस समय पूरा गर्म माहौल बनाया हुआ है। और कश्मीर हमारे हिंदुस्तान के भाल का किरीट है, राजमुकुट है। और राजमुकुट धारण करना एक सामान्य बात नहीं है, उसके लिए तो गर्मा गर्म माहौल होगा ही। इसमें तिथियाँ हैं, तिथियों के साथ एक क्रमबद्धता है, इसी कारण इसे प्रथम ऐतिहासिक ग्रंथ कहा जाता है। यह बात जानते रहिएगा। हम अगले स्टेप पे आते हैं और मानव का इतिहास। तो मानव का इतिहास में भारतीय मानव का इतिहास, भारतीय मानव का इतिहास, भारतीय मानव का इतिहास, मानव का इतिहास, भारतीय मानव का इतिहास। तो मानव के इतिहास में हम लोग भारतीय मानव का इतिहास और भारतीय मानव के इतिहास को जानने के लिए तीन चीजें महत्वपूर्ण हुई, लिपि और लेखन कला। लेखन कला, लिपि और लेखन कला के आधार पर ही भारतीय मानव इतिहास का वर्गीकरण किया गया। और भारतीय मानव इतिहास का वर्गीकरण हम लोग करेंगे तीन स्टेप में।
Pre historical age, pre historical age, proto historical age, proto historical age और हिस्टोरिकल एज, हिस्टोरिकल एज। प्री का मतलब होता है अति प्राचीन, और अति प्राचीन क्या रहा है? प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल। विश्व प्रदेश में यह 20 लाख ईसा पूर्व की बात करते हैं, साढ़े चार अरब वर्ष इस पृथ्वी की उम्र बताई गई है कि अब तक साढ़े चार अरब वर्ष हो चुकी है, और प्रागैतिहासिक काल 20 लाख वर्ष की बात बताता है। लेकिन भारत के स्तर पे प्रागैतिहासिक काल ढाई लाख से लगभग नौ हजार ईसा पूर्व तक हम लोग देख सकते हैं, बीसी कर सकते हैं, ढाई लाख बीसी से लगभग नौ हजार, सात हजार भी मान सकते हैं। और इसमें हम लोग पाषाण काल की बात करते हैं, पाषाण काल की बात करते हैं। और लिपि और लेखन कला के आधार पर भी भारतीय मानव इतिहास का वर्गीकरण किया गया है। तो याद रखिएगा, यहां पर लिपि और लेखन कला, न लिपि थी और न लेखन कला ही थी। प्रोटो हिस्टोरिकल एज को हम लोग आद्य ऐतिहासिक काल कहते हैं, आद्य ऐतिहासिक काल कहते हैं, आद्य ऐतिहासिक काल कहते हैं। यहां पर भी हम लोग देखते हैं, यहां पर दो काल आएंगे। यहां से प्रश्न पूछा गया है, कई बार क्वेश्चंस उठाए गए, उठाए गए हैं कि आद्य ऐतिहासिक काल के तहत कौन-कौन से काल आते हैं। तो याद रखेगा हड़प्पा और वैदिक काल, वैदिक काल।
और हड़प्पा का काल आप देखेंगे 2300 से बीसी कर लीजिए, 1750 बीसी, 1750, 1750। और वैदिक काल आप देखेंगे 1500 से 1000 बीसी। तो आप देख रहे हैं कि 9000 के बाद 1750, 1750 के बाद 1500, 1500 से 1000, तो इसके बीच के भी काल हैं। और मैं कहा कि इतिहास क्या है, क्रमिक श्रृंखला है। इस चैन को अगर तोड़ देंगे तो न यह सब्जेक्ट समझ में आएगा, न यह काल समझ में आएंगे। और आज हर तरह के पढ़ाने वाले लोग हैं, कुछ भी पढ़ा सकते हैं, लेकिन कुछ भी पढ़ाने से और कुछ भी पढ़ने से टीजीटी और PGT में कल्याण नहीं है। टीजीटी और PGT में किसी चीज को निगल लेना और कहीं उगल देना, अगर यह सोच के अगर आप चल रहे हैं तो बहुत बड़ी गलतफहमी है। यहां पे जो आपको निगलना होगा उसे डाइजेस्ट करना होगा, क्योंकि इतने क्वेश्चंस के डायमेंशंस होंगे जो आपके इस ब्रेन को हिला देंगे। वह भी इतिहास, इतिहास में आपका राजनीति भी घुसा होगा, इसके अंदर आपके भूगोल भी घुसे होंगे, अर्थशास्त्र भी होंगे। एक समग्र अगर आपने अध्ययन नहीं किया है तो इतिहास आपके लिए क्या हो जाएगा, इतिहास खराब कर सकता है। लेकिन अगर कदम से कदम मिला के चलते हैं तो मैं कहा कि मैं ईश्वर नहीं हूं, मानव हूं, लेकिन मैं एक ऐसे ऊंचाई तक आपको ले जा सकता हूं जहां से आप लंबी छलांग स्वयं लगा सकते हैं, एक समझ विकसित कर सकते हैं। यही वह समझ है जिसकी मैं बुनियाद रख रहा हूं। तो इसी में ताम्र पाषाण काल भी आएंगे और महापाषाण काल भी आएंगे, ताम्र संस्कृतियां भी आएंगी, मृदभांड संस्कृतियां भी आएंगी, लौह काल भी आएंगे। और इनका एक क्रमिक विकास है जिसे हम लोग इस हिसाब से पढ़ते रहेंगे। और हिस्टोरिकल एज, जब यह 1500 से 1000 और 1000 से उत्तर वैदिक काल भी आप पढ़ते हैं, उत्तर वैदिक काल भी पढ़ते हैं, तो जहां पे 1000 से लगभग 800 ईसा पूर्व की हम लोग बात करेंगे और हिस्टोरिकल एज छठी शताब्दी, छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व से, शताब्दी ईसा पूर्व से मामला चलेगा और वर्तमान तक इसको रखा गया है। तो मानव इतिहास को तो यहाँ पर देखिए लिपि है, लेखन कला है, हड़प्पा निरक्षर नहीं थी, वैदिक काल श्रुति परंपरा पर था, लेकिन यह दावा नहीं किया जा सकता है कि लेखन पद्धति नहीं थी। अति परिष्कृत और अति परिमार्जित रूप में थी, फिर भी हम इसे पढ़ नहीं पाए। हड़प्पा की लिपियों को तांत्रिक लिपि कहा जाता है, सांकेतिक लिपि थी, भावचित्रात्मक लिपियाँ थी हड़प्पा की। यह प्रश्न आ चुके हैं कि हड़प्पा की लिपियाँ किस तरह की थी, तो भावचित्रात्मक यह आपके तांत्रिक लिपि के तहत आती है, जिसका आज तक हम अर्थ नहीं समझ पाए। वैदिक काल के मंत्र हैं, जैसे ओम जिस मंत्र के आगे लग जाता है सारे वैदिक मंत्र हैं। ओम एक प्रणव है, इसे ही आज तक नहीं डिफाइन कर पाए लोग, और मंत्रों की तो बात ही क्या है। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। लेकिन हिस्टोरिकल एज लिपि और लेखन कला थी अति परिष्कृत रूप में, अति परिष्कृत रूप में, अति परिमार्जित रूप में, अति परिमार्जित रूप में, अति परिमार्जित रूप में। और हम लोग इस चीज को लेके निकलेंगे और मैं आप लोगों को प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल और प्रागैतिहासिक काल अपने में ही एक महाविषय है। और कहा जाता है कि कोई भी सब्जेक्ट इसके बाहरी लेयर को तोड़ना बड़ा मुश्किल होता है। तो याद रखिएगा, इसमें भी क्या है, तीन लेयर है और कोई किसी से कम नहीं है। अगर यह प्री हिस्टोरिकल एज है तो यह प्रोटो हिस्टोरिकल एज है और यह हिस्टोरिकल एज है और हिस्टोरिकल एज ही न्यूक्लियस है। इसे भी तोड़ना लेकिन हम लोग धीरे धीरे अगर एक वर्ष का भोजन है, अगर एक ही दिन अगर आपको खाने के लिए नहीं, बल्कि आपको कहा जाए कि आप उठा लीजिए तो आप उठा नहीं पाएँगे। लेकिन आप उसे धीरे धीरे आप क्या कर सकते हैं, एक वर्ष का भोजन आप एक वर्ष में खा भी जाएँगे और पता भी नहीं चलेगा। लेकिन एक वर्ष के भोजन को कहा जाए कि आप सर पे उठा लीजिए, तो हमें तो नहीं लगता है कि उठा पाएगा आदमी। भाई कर्णम मल्लेश्वरी हो तो बात अलग हो, सुशील कुमार हो तो बात अलग हो, लेकिन Krishna Sir की तो हिम्मत नहीं है कि इस चीज को उठा पावे। अब आप लोग उठा भी सकते हैं, नहीं पर भी उसका मैं दावा नहीं कर सकता हूँ। हाँ, जो मैं पढ़ाने आया हूँ इसका दावा मैं कर सकता हूँ। प्रागैतिहासिक काल को हम लोग बात करेंगे और प्रागैतिहासिक काल को हम बांटना शुरू करेंगे तीन चीज में। और प्रागैतिहासिक काल को पाषाण काल, इसे प्रस्तर काल, पूछते हैं प्रस्तर क्या है, पाथर आप समझे होंगे, पत्थर, पाथर, वही पाषाण काल है। इसी को स्टोन एज कहा जाता है, स्टोन एज कहा जाता है। और पूरा पाषाण काल, पूरा पाषाण काल, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल, नव पाषाण काल, नव पाषाण काल। पूरा पाषाण काल को भी हम तीन भागों में बांटते हैं, निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा, मध्य पूरा पाषाण काल और नव पाषाण काल, नव पाषाण काल।
सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि पूरा पाषाण, मध्य पाषाण काल, नौ पाषाण काल, निम्न पूरा पाषाण, मध्य पूरा पाषाण काल, नौ पाषाण काल, क्या ऐसे आसमान से टूटा और धरती पर आ गया, या इसका भी कुछ इतिहास है? आखिर आया कैसे? तो मैं तीन नाम लेना चाहूँगा। सीजे टॉमसन का, सीजे कहीं ये थॉमसन शब्द आता है, T H O M, Thomson, इसी को थॉमसन कहिए या टॉमसन कहिए, यह विवाद यहीं पर खत्म हो जाना चाहिए कि सर थॉमसन की टॉमसन, तो आप पे डिपेंड है कि आप थॉमसन कहेंगे या टॉमसन कहेंगे। तो CJ Thomson, John Lubbock, John Lubbock और sir Charles Lyell, sir Charles Lyell, sir Charles Lyell, यह तीन नाम आप जानेंगे। सी जे टॉमसन ने कहा कि यहां पर तीन काल आए थे, पाषाण काल, ताम्रकाल और लौह काल। लौह काल। सर चार्ल्स लायल ने द प्रिंसिपल ऑफ जूलॉजी में पूछा जाता है, द प्रिंसिपल ऑफ जूलॉजी, सबसे पहले पूरा पाषाण और नौ पाषाण शब्द दिए। पूरा पाषाण और नौ पाषाण शब्द दिया। यह प्रश्न पूछा गया है कि सर्वप्रथम पूरा पाषाण और नौ पाषाण शब्द किसने दिया, तो यह चार्ल्स लायल साहब ने दिया। लेकिन जॉन लुबक इसका अध्ययन किए, जॉन लुबक इसका अध्ययन किए, इस नौ पाषाण और पूरा पाषाण काल के उपकरणों, तकनीकियों, काल परिस्थितियों की एक कल्पना करके उनका अध्ययन करना शुरू किया। यह तीन नाम महत्वपूर्ण हैं, Charles Lyell, John Lubbock, C J Thomson. लेकिन फ्रांस में, फ्रांस में The mass of Azle, the mass of Azle एक प्लेस है। द मास ऑफ एजिल से एक ऐसा उपकरण मिला जो पूरा पाषाण, जो पूरा पाषाण काल की परंपरा को छोड़ नहीं पाया था। और नौ पाषाण काल की, नौ पाषाण काल की परंपरा को यह अडॉप्ट नहीं कर पाया था। माने नौ पाषाण काल के भी इसमें गुण थे और पूरा पाषाण काल के भी गुण थे। और ऐसा पीरियड क्या होता है, ट्रांजिशनल पीरियड। एक मैं आपको उदाहरण देना चाहूंगा। जैसे दिन गुजरा और रात नहीं आने वाली है, शाम का वक्त है, जिसे गोधूली बेला कहा जाता है। गोधूली, गोधूली एक गोधूली शब्द है, एक गव्यूति शब्द है, एक गव्यूति शब्द है। यह भी प्रश्न पूछा गया है। तो गोधूली समय मापक इकाई है और गव्यूति जो है यह दूरी माप की इकाई है। यह वैदिक काल में शब्द मिलेंगे। और इतिहास में जो साहित्य है, जो कल्चर है, संस्कृति है और शब्दावलियां, अगर TGT और PGT में अगर आप लोगों ने इस पर अगर अपना फोकस किया, इसको अगर आप समझे, तो यह सत्य मानिए आपको लेक्चरर प्रोफेसर बनाने से कोई रोक नहीं पाएगा, यह आपकी मुट्ठी में होगा। अब यह राजा रानी की कहानी नहीं रह गई। इतिहास, इतिहास एक समझ है। आज इतनी तकनीकियां विकसित हो रही हैं तो क्या प्रश्न कम जटिल होंगे? क्योंकि इन तकनीकियों ने लोगों में जागरूकता को फैलाया। इस जागरूकता ने कंपटीशन को और क्रिटिकल कर दिया। आज गला काट प्रतिस्पर्धा है, किसी को पता नहीं होता था कि फॉर्म कब पड़ रहा है, किस चीज का हो रहा है, क्या हो रहा है। और आज छोटे-छोटे बच्चे I S P C S की बात कर रहे हैं, डॉक्टर बनने की बात कर रहे हैं, लेक्चरर और प्रोफेसर की बात कर रहे हैं। इसका कारण क्या है कि उनके घर पे लोग कंपटीशन दे रहे हैं। तो जब घर ही एक कंपिटेटिव अप्रोच में क्रिएट हो गया है बच्चे 90 परसेंट से अगर डाउन अगर हो गए तो फिर क्या पूछना है? आप उस समय में हैं और आने वाला वक्त और भी ज़्यादा टफ होता जाएगा। और आप लोग क्लास कर रहे हैं, मेरी यही गुजारिश होगी कि अभी नहीं तो कभी नहीं, एकदम टारगेट विथ alok के साथ जुड़ जाइए। और Krishna Sir, कहा जाता है कि महाभारत का युद्ध पाँच के अकॉर्डिंग कर दिया, क्योंकि उस रथ पर कृष्ण बैठे थे। मैं उनकी तुलना नहीं कर सकता हूँ, उनका एक कण मात्र भी नहीं हूँ, लेकिन इस सब्जेक्ट में मैं अपने को कम भी नहीं आंकता हूँ। आप उस चीज को नहीं डाइजेस्ट कर पाए इसका मैं ठेकेदार नहीं हूँ, लेकिन अगर आपने डाइजेस्ट कर लिया तो ब्रह्म हो जाएँगे, ब्रह्म हो जाएँगे। तो यह गोधूली और गव्यूति की बात है। यह पूरा पाषाण और नौ पाषाण काल में मध्य पाषाण काल आ कैसे गया, मध्य पाषाण काल आ कैसे गया। आप देखेंगे पूरा पाषाण काल के उपकरण हैं, औजार हैं, और आप देखेंगे कि स्टोन एज है, हम लोग पाषाण काल की बात कर रहे हैं, और पाषाण काल में पहाड़ की बात होगी। इन पहाड़ों पे नदियाँ होती हैं, नदियाँ गर्त बनाती हैं, नदियाँ जिधर से निकलेंगी उधर पत्थरों को तोड़ेंगी, और यह पत्थर बड़े-बड़े खंडों में जब धरती पर गिरते हैं तो यही कांग्लोमरेट कहलाते हैं। जैसे बड़े-बड़े जो पत्थर हैं, यह जब बड़े-बड़े पहाड़ों से जब इन नदियों के माध्यम से जब नीचे गिरेंगे तो यह छोटे-छोटे टुकड़ों में खंडित होंगे, यह कांग्लोमरेट कहलाएँगे, यह कांग्लोमरेट कहलाएँगे। और आप देख रहे हैं कि कांग्लोमरेट मानव निर्मित नहीं है, प्रकृति निर्मित है। आपसे प्रश्न पूछे जाएँगे कि कौन से स्टोन है जो मानव निर्मित है, जो कृत्रिम है, और कौन से ऐसे स्टोन है जो प्राकृतिक है। तो याद रखिएगा यह कांग्लोमरेट परंपरा है। और यह जब कांग्लोमरेट टूटता है तो यह छोटे गोल मटोल, छोटे गोल मटोल, गोल मटोल पत्थरों में कन्वर्ट होता है और यही पेबल कहलाता है, पेबल।
पेबल। आज आप समझ गए होंगे कि कांग्लोमरेट ही टूटता है तो पेबल होता है। क्या यह पेबल कृत्रिम है, मानव निर्मित है या प्राकृतिक है, नेचुरल है? तो याद रखिएगा यह नेचुरल है। तो कांग्लोमरेट और पेबल। अब अगली कहानी शुरू होती है कि यही पेबल, यहां पर हम इस चीजों को हटा देते हैं और यही पेबल, मान लीजिए यह पेबल है, इसी पेबल को हम लोग क्या कर देते हैं, काटते हैं, और यही पेबल कन्वर्ट हो जाता है हैंड एक्स में। हैंड एक्स, एक्स का मतलब होता है कुल्हाड़ी और हैंड का मतलब होता है हस्त या हाथ। तो हस्त कुल्हाड़ी या हस्त कुठार, इसी पेबल से ही यह बना। आप देख रहे हैं ऊपर पतला है और नीचे क्या है, मोटा है। ऊपर जो पतला वाला चीज है उसको हम लोग हाथ से पकड़ते हैं और उसको हम लोग काटते हैं। यही उपकरण है, यही उपकरण है। और यह बड़े कमजोर पत्थर नहीं होते थे। यह chert, jasper, flint, chalcedony, chalcedony, quartzite, quartzite, quartzite. इस क्वार्ट्जाइट को कई नामों से जाना जाता है, चकमक, और इसे ही स्फटिक कहा जाता है। स्फटिक, स्फटिक बना हुआ है प्रहरी जिसका उस कुटीर में क्या धन है, जिसकी रक्षा में रति इसका तन है मन है जीवन है। स्फटिक की शिला पर भगवान लक्ष्मण तीर धनुष लेकर वीरासन में बैठे हुए हैं और एक कुटिया की रक्षा कर रहे हैं। तो बना हुआ है प्रहरी जिसका उस कुटीर में क्या धन है, जिसकी रक्षा में रति इसका तन है मन है जीवन है। तो याद रखिएगा वही स्फटिक शिला है।
वही स्फटिक शिला है। तो यहाँ से आपसे प्रश्न पूछे जाएँगे कि पाषाण काल में किन पत्थरों का यूज़ किया जाता था, प्रयोग किया जाता था? चर्ट, जैस्पर, फ्लिंट, कैल्सिडोनी और स्फटिक या क्वार्ट्जाइट। ये एकदम होने चाहिए, क्योंकि अगर यह याद है तो सभी, और नहीं तो किसका प्रयोग नहीं किया जाता है, इसके बाद जो भी हो। लेकिन दूसरा प्रश्न क्या पूछा जाएगा? सर्वाधिक किस स्टोन से ज़्यादा उपकरण प्राप्त हुए हैं? तो याद रखिएगा क्वार्ट्जाइट, क्वार्ट्जाइट। पहला प्रश्न यहाँ से पूछा जाएगा। और आप देख रहे हैं कि हैंडएक्स, हस्तकुठार किससे बना? पेबल से। जो हैंडएक्स है वही कृत्रिम है, न कि पेबल, न कि आपके कांग्लोमरेट। तो प्रश्न पूछा जाएगा कि कांग्लोमरेट, आपका हैंडएक्स और एक और हम लोग बात कर लें, इसी पेबल से ही, इसी पेबल से ही एक पत्थर और निकाला गया, उसका छोटा हम लोग कर दें और इसे एक हम लोग धार दे दें, यही चापर कहलाया, यही चापर कहलाया, यही चापर कहलाया। तो यह चापर किससे बन रहा है? पेबल से। एक ऐसा पाषाण उपकरण जिस पर एक धार हो वही चापर कहलाएगा। और जब हम लोग दोनों तरफ़ धार दे देंगे तो यही चापिंग कहलाएगा। यही हम लोगों को हैंडएक्स मिले और चापर और चापिंग मिले। तो पेबल से दो संस्कृतियाँ पैदा हुई, एक हम लोगों को चापर प्राप्त हुआ तो एक हम लोगों को चापिंग प्राप्त हुआ, तो एक हम लोगों को हैंडएक्स प्राप्त हुआ। तो हैंडएक्स, चापर और चापिंग किससे प्राप्त हो रही है? कांग्लोमरेट से या पेबल से। तो पहली बात यह आप समझ गए होंगे कि इनकी कंडीशंस क्या है। हम अगले स्टेप पे बात करेंगे और हम लोग हैंडएक्स परंपरा पढ़ेंगे, हैंड एक्स, हैंड एक्स परंपरा पढ़ेंगे।
क्या यह हैंडएक्स भारत में मिला या यह दुनिया में भी मिला? क्या जो दुनिया में हैंडएक्स मिले वही भारत में भी मिले? तो पहले हम विश्व स्तर पे हैंडएक्स की बात करेंगे और ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं क्योंकि यहाँ से सबसे क्रिटिकल क्वेश्चंस पूछा जाएगा कि जो हैंडएक्स परंपरा है, तो हैंडएक्स की चार परंपराएँ हैं। हैंडएक्स की चार परंपराएँ हैं। यह आत्मसात करने वाली चीजें हैं, यह किताबों में नहीं है। और जब तक बड़े व्यवहारिक होके इस चीजों को नहीं पढ़ेंगे तब तक क्वेश्चन करना बहुत कठिन हो जाएगा। Abelian, Abelian hand axe, Abelian hand axe, Acheulean hand axe, Acheulean hand axe, Mousterian, Mousterian hand axe और मैग्डेलियन, मैग्डेलियन हैंड एक्स। हम लोग बात करेंगे सत्रह सौ चौरासी ईस्वी की। सत्रह सौ तिहत्तर आप लोगों को याद होगा, यह रेगुलेटिंग, रेगुलेटिंग एक्ट का वक्त है और Warren Hastings, Warren Hastings, Warren Hastings यह बंगाल का अंतिम गवर्नर, अंतिम गवर्नर, लेकिन यह बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल। और यह प्रथम गवर्नर जब बन रहा है तो सत्रह सौ तिहत्तर की रेगुलेटिंग एक्ट के तहत ही बन रहा है। बाद में भारत का गवर्नर जनरल होगा। तो यहाँ पर भी क्वेश्चंस आते हैं, गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय में क्या डिफरेंस है, जब वह वक्त आएगा तो हम लोग बात करेंगे। मूल बात है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में रॉयल एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना हुई। Royal Asiatic Society ऑफ बंगाल की स्थापना हुई। और इसका था कि एशिया में जितनी भी संस्कृतियाँ हैं या मानव का विकास या आज ब्रिटेन इतना आगे पहुँच गया, इसका क्या इतिहास है, इन्हीं सबको जानने के लिए, एशिया के इतिहास को जानने के लिए royal Asiatic society of Bengal की स्थापना इन अंग्रेजों ने की। यह अपने उद्देश्य के लिए किए थे, लेकिन आप जानते हैं अठारह में, अठारह में रॉबर्ट रॉबर्ट ब्रूस फुट, यह एक जियोलॉजिस्ट थे, जियोलॉजिस्ट थे, भू तत्व वैज्ञानिक थे। पूछा गया है तमिलनाडु, मद्रास था यहीं पे, पल्लवरम, पल्लवरम, पल्लवरम नामक स्थान से एक हैंडएक्स प्राप्त किया, हैंड एक्स प्राप्त किया रॉबर्ट्स ब्रूस फुट ने अठारह में। यह डेट याद कर लीजिएगा। प्रश्न पूछा जाता है कि जो प्रागैतिहासिक काल का प्रथम उपकरण था, प्रथम उपकरण किसको प्राप्त हुआ? चार्ल्स लायल को, रॉबर्ट्स ब्रूस फुट को। यह क्या थे? भूतत्व वैज्ञानिक थे, कभी जियोलॉजिस्ट भी दे देगा। इनको वह हैंडेक्स कहाँ से मिला? हैंडेक्स था कि चापर था कि चॉपिंग था? हैंडेक्स था, लेकिन वह कौन सा हैंडेक्स था? प्रश्न यहाँ से हो गए। और यह जो हैंडेक्स परंपरा है, यह फ्रांस की गुफाएँ हैं, उन गुफाओं से कुछ हैंडेक्स मिले, उन गुफाओं के नाम पर ही इन हैंडेक्सों का नाम रख दिया गया। एबेलियन हैंडेक्स जो थी एबेलियन गुफा में पाई गई, एसुलन हैंडेक्स जो है वह एसुलन गुफा में पाई गई, मुस्तेरियन हैंडेक्स जो है वह मुस्तेरियन गुफा में, और मैगडेलियन हैंडेक्स जो है वह मैगडेलियन गुफा में। लेकिन भारत में यह तीन हैंडएक्स मिले हैं और यह तीनों तीन काल के हैं। देखिए कितना क्रिटिकल होता जा रहा है। लेकिन अगर आपने बड़े दिल से सुना होगा बार बार इसे रिवाइज करेंगे तो यह दिक्कतें समाप्त हो जाएँगी। यह एस्चुलन हैंडएक्स, तो याद रखिएगा इनको एस्चुलन हैंडएक्स प्राप्त हुआ था और यह निम्न पूरा पाषाण काल से संबंधित है। यह निम्न पूरा पाषाण काल से संबंधित है। और निम्न पूरा पाषाण काल का वक्त क्या है? ढाई लाख से एक लाख बीसी। मुस्तेरियन हैंडएक्स जो है यह मध्य पूरा पाषाण काल से है, एक लाख से चालीस हजार ईसा पूर्व या बीसी आप कह सकते हैं। मैगडेलियन चालीस हजार से दस हजार ईसा पूर्व और यह उच्च पूरा पाषाण काल से संबंधित है, उच्च पूरा पाषाण काल से संबंधित है। इसके बाद मैं आप लोगों को निम्न पूरा पाषाण काल स्टार्ट करूँगा। यहीं पे मैं प्रथम अपना लेक्चर्स फिनिश कर रहा हूँ। अगला कार्यक्रम टारगेट विथ alok के इस ऑनलाइन मंच से शुरू होगा। तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएँ। थैंक्स।